करणवीर और Avinash एक बार फिर से आए एक दूसरे के आमने सामने, फिर से हुआ दोनों के बीच झगड़ा। जी हाँ, बिग बॉस के घर में दोनों की दुश्मनी देखने के लिए मिल रही है। भाई स्टार्टिंग में तो दोनों एक दूसरे से बात करते हुए नजर आ रहे थे, लेकिन जैसे जैसे बिग बॉस के घर में समय बीतता गया वैसे वैसे Avinash और Karan की दुश्मनी भी बढ़ती गई। अब यहाँ पर ये दोनों एक बार फिर से लड़ाई झगड़ा करते हुए नजर आने वाले हैं। जहां एक तरफ कह रहे हैं Avinash Karan को कि उन्हें जाकर एक्टिंग सीखनी चाहिए, तो ऐसे में Karan भी उन्हें यही कह रहे हैं कि पहले उन्हें जाकर एक्टिंग सीखनी चाहिए। इतना ही नहीं, Karan ने यहाँ Avinash के लिए कहा है कि जितने Avinash ने आज तक ऑडिशन दिए हैं उससे ज्यादा तो Karan शो कर चुके हैं। भाई इसी तरह की कमेंट बाजी इन दोनों के बीच सुनने को मिल रही है। लेकिन यहाँ पर नायरा भी बीच में आती है। नायरा कहती है कि यार प्लीज तुम लोग लड़ो मत। अब एक तरफ नायरा इन दोनों की लड़ाई सुलझाने की कोशिश कर रही है, तो दोनों की फनी बातें सुनकर Chahat को बहुत हंसी आ रही है। जी हाँ, इन दोनों की ये बातें सुनकर Chahat बहुत ज्यादा हंसते हुए नजर आई है। वहीं दोनों की फाइट लगातार ही देखने के लिए मिल रही है। बात अगर इसके अलावा की जाए तो Avinash जेल के अंदर हैं। हालांकि जेल के अंदर भी उन्होंने खेला तो कमाल का ही है, अपने लिए जहां वो स्टैंड ले रहे हैं। अब भाई सभी जानते हैं कि बिग बॉस के घर में सिर्फ वही टिक पाता है जो अपने लिए स्टैंड लेता है, जिसके अपने खुद के मुद्दे होते हैं और जो दूसरों के मुद्दों में नहीं घुसता है, वही सदस्य बिग बॉस के घर में सर्वाइव कर पाता है और Avinash उन्हीं में से एक है। भाई अगर याद हो तो यहाँ पर बिग बॉस ने भी Avinash की तारीफ की कि Avinash अपने लिए स्टैंड लेते हैं और Avinash जो है वो अपनी बातों पर डटे रहते हैं। ऐसे में दर्शकों का जहां मानना है कि Avinash बिल्कुल सही खेल रहे हैं, लेकिन घर के अंदर उनकी जिस तरह से अनबन हो रही है वैसे यहाँ पर सब इरिटेट हो चुके हैं Avinash के इस बिहेवियर से। वेल आपका क्या कहना है कि Avinash बिल्कुल सही खेल रहे हैं या फिर Avinash को भी और ज्यादा सीखने की जरूरत है? आप हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें और बिग बॉस से जुड़ी सारी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।